नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आपके घर परिवार की पीछे भूत छोड़ दिया है इस नाम की नारी या फिर इस नाम की औरत जियन दोसों हम आप श्रीव को बता दें कि यहां औरत पिछले कई महिनों शे पिछले कई शालों शे आपके उपर टांतरी किर्या भी करवा रही है और इनके ही कलाजादों के कारण आपके कारे अक्षर बनते बनते बिगड़ जाते हैं इनने के कारण आपकी जुनकाल में इतनी शारी परेशानिया लगातार बनी रहती है आप चाह कर भी इन परेशानिय से मुक्तनी हो पाते ही एक परेशानिय गर आपकी जुनकाल में खत्म हो जाए तो या एक और शनींतर करती है और आपकी जुनकाल में कोई दुश्रा बाधा खड़े कर देते हैं जिनकी करन आप फिर शुव लज जाते हैं यूं के हैं तो आपकी जुनकाल में बिरिद्धी कम हो गई है इस नाम की नारी के वज़ाशी जिया दोसों तो दोसों आज की इस वीडियो को आप पिल्कुल ही मिश्णा करें और शुरूश लेकर इन्हें अंत की तरीकेशी बताने वाले हैं बशिन में आपकी जरत होती है कि वीडियो को शुरूश लेकर अंत तक ध्याश देखिएगा जया दोसों हम आप शुरूश को बताते कि आज की वीडियो में हम आपको इस नारी का नाम भी बताएंगे शातिक केसे आप इनसे बश रखते हैं क दोसों वीडियो को एक पैराश लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्ष में शच्चे मंसे जय माकाली रखचा करो जरूर लिखेगा दोसों माकाली का शबत इतना खाश है कि जनके भी जनकाल में इनका आँख पढ़ जाएं जनके भी जनकाल में इनका अश्रवाद मिल शंकट की परशाई भी नहीं आपाती जिया दोस्तों तो दोस्तों जरू कमेंट बॉक्स में जय मांकाली लिखें शादे चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेश कर दें मांकाली का शिरबाद आप शिविक युनकाल पर शदेब र रखते हैं आप अपने परिवार कि शाद बातों को तो शेर करते हैं जो भी आप उपने जुप्ट में दोस्तों बणा दे ऑसक्राइब आले ये जुनाओं के बारे में शबी को बता देती है हैं prechen आपकी गलती है और इन्हीं के कारण आप शबी की ज्युनकाल में जो भी शुमेश्याय आ रही है यहीं से शुरुआत शोटा दें कि सबसी पहले लिएकती आपके बारे में जानता है ऍति कि आपके इंसान है फिर दोस्तों देरे देरे आपके उत्रह रहर नचृत डिषुली देखने की नजरिया बदल जाता है और दोस्तों याध कीजिए कि पिछले शिमेंतराल में भी आप शिवानकाल में एशिक कई लोग आए हैं जो कि आपके शात रहकर आपको धोखा भी दिये हैं और कोई एशा भी लोग है कि दोस्तों धोखा देने के बाद आप से मिलने के ये बहुती प्रकार के जो है कारी भी किये हैं कि किशी भी ईंसान को एक बार माप करकर अच्छा बन जाऊ लेकिन दोस्थ दोभारा Τमपर बिश्वास करना जीवन की सब से बड़ी गलती होगी क्यों दोस्थ हो उस भूई सब्सक्राइब करें तो दोस्थ आपको अपने जुहंकर में इन उनकाल मीं दोखा दिये हैं कभी भी आपको चल की हैं तो दोस्तों उस इंसान की आपको एक बार स्वी पहचान करना है और उनसे दोस्तों आपको दूर जाना है जिसे दोस्तों आप उनको अपने जुनकाल में निकाल सकते हैं और दोस्तों यही ऐसे लोग होते हैं जो दोस्तों आपके शात रहकर आपके होते हैं तो दोस्तों आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है को बिल्कुल भी Hess और दोस्तों आप उन्हें बिल्कुल भी ना नहीं कह पाते हैं इतों पेकी चाहन करते हैं भी आते हैं तो पीछे पर चाहि। बात और देख्ते हैं कि दोस्तों आप नंकी नजरों में बुरे बन चुके हैं सबस्टों आपका और यूंकाल में बातों का ध्यान रखना है कि पेशे से लेंदेन जल्दी आपना करें सब्सक्राइबें साथ तो एक दर hours बहुत ही बुरा भी है जे दोस्तों जहां पेशे हमारी जिवन की जबिक चाहें पूरी करती है वहीं दोस्तों दुसरी और अगर हम किसी को पेशे देते हैं तो दोस्तों हम चाहें कितना भी अच्छा कारी क्यों न कर रहे हो हम उनकी नजरों में बुरे बन जाते हैं हैंब से जटने हैं जुराने लगते हैं जितना पहले बात करते थे दोसों पीछे आफशे हैं अपगिzero आपके लिए इन इनकाल में कोई बी करीबी लोगों शेत पेशे की लिया जोन बेर नहीं करनी है जे दोसों जहां तक हो शुगे आप शमय उन्हें दिर्शक्ति हैं ये आपके लिए बहुत ही अच्छे होगी और दोसों पेशे को लेंदेन में आप बिल्कुल ही ना पड़े तो दोसों इन बातों को आप अपने जुनकाल में ध्यान रखें कि दोसों एसे ही गलतिया होती है जो कि आपके जुनकाल में आप करते हैं और दोसों आगे चलकर वही गलती विशार रुप धारन करके आपके जुनकाल में कई परकार के शमच्याओं का कारण बनते हैं जे दोसों और यही लोग आगे चलकर आप शबी की जुनकाल में तोटके भी करवाते हैं करने मेहत्पून उपाईव को करना चाहिए जैदोसों आपको बता दे इन शवी बातों को बिल्कुल ही ध्यान शुशुनिए गार्द दोसों यह अपके पूरे जीवन का नहीं रहता वह खुद से कोई कारे सोच नहीं शकता श्वेंग को और दुसरे को हमेशा मांसिक और शारिक नुक्षान पहुंचाता रहता है व्यक्ति के शरीर के हिशाब से जो उनका बल होता है वह ज्यादा आ जाता है एत्र में जलन होने लगता है बार-बार पेशाबाना उदाशिन और गुम्चुम रहना वह व्यक्ति शरू कर देता है हमेशा गुश्यल हो जाता है और चिच्चिड़ा पन आने लगता है चेरा भी पिला परने लगता है भू को ज्यादा लगती है अचाना कि कोई रोग हो जाता है और जब दॉक्टर से इलाज करवाते ही तो क कि मैंशी कोई भी चीज आपके जुनकाल में आपके पार्यों महाल में किसी के शाथ हुआ है तो दोस्तों आपको शमजाना है कि इनुके पर तांत्री क्रिया जादू तोना या फिर नजर दोश का ही चाल है तो दोस्तों इनिश्य बचने के लिए अब आपको कौन से उपा और फिर शेह ही अपने घर बाहर का लिपाई करें शाते जो गोमुत्र होता है उन्हें अपने घर के चारहों से हरोच छीड़काव करें ये दोस्तों हम आप शा है और कोई अगला व्यक्ति टोक दे तो दोसों उनका अश्र नहीं होता तो दोसों जब भी आप गाय के मुझ्ट से घड़ का छिड़काव करते हैं तो दोसों आज पस आपके कोई बेना हो चुपके श्याप एक्षब करियाएं करें ज्या दोसों ना ही घर के व्यक्ति हो ना कि चारों तरक थोड़ा थोड़ा करके छिड़काव कर देना है साती प्रती दिन एक शुपाड़ी शाबुत अर्पन करें गनेज जी को हरोज किसी दरित्र नरायन को एक कटोरी भर कर अन्यकाभी दान करें शाती लहशुन का रश और हिंग मिला लें और इन्हें शुमादे जो भी आपके घर में पिडित व्यक्ति है जो भी जो जो भी लोग इन शे परिशान है बुरी शक्तियों शे परिशान है कि जब भी रववार का दिन आता है तो उसमें आपको धतुरे का जड़ लेना है और उनका ताविज बना कर जो भी पिडित व्यक्ति है उनको पहना देना है ये बहुत ही अच्छा उपाई शाति गोचरन और तगर को एक नए लाल कपड़े में लपेट कर बांद कर रख दें अपने पूजा अस्थान में शाति आपको बता दें कि दोस्तों अगर आपके घर में तुलसी का पोधा ना हो तो घर में ही तुलसी का पोधा अपन साथी प्रती दिन पीडित वेक्ति को पाड़ करना चाहिए हरमान चलिशया का भी पाड़ कर सकते हैं इसके बार छुंदर कान का भी पाड़ कर सकते हैं और इस राध साथी आपको गा straight minute 108 बार जाप करना चाहिए GDOSो कोयला शवा किलो एक किलो शाबुद उड़त के डाल क ये शाथ मिलाकर काली रंग के शवा मीटर कपड़े में बांद लें और इन्हें पीडित व्यक्ति के उपार स्विवार कर जल्में प्रवाहित कर दें एक चांदी की कटोरी में लौंग और कपूर एक शाथ डालकर पूजा अस्तान में जला दें प्रती दिन रात को सोने से पहले आप इन्हें उपायें को किजीगा जे दोसों शाथि आपको बदा दें कि धतुरे का जो पोधा है उन्हें जड़ शरीद उखार लें पुष नचतर में और उन्हें जमिन के अंदर इस तरह दबा दें कि पूरा पोधा जमिन के अंदर चला जाए और उपर रह जाए केवल उसका जड़ वाला भाग इस तोटके को अपनाने शे घर में शुक्षान्ती का अनुबव होता रहता है और उपरी हवाओं शेभी व्यक्ति को मुक्ति मिलता है शनिवार या मंगलवार के दिन आप हमेश्वा भजरंक बान का पाठ करें शदा हनुमान जी का ध्यान करें शुन्दर कान का पाठ करें शनिवार और मंगलवार के दिन संगार करें हनुमान जी का और उन्हें चोला भी चड़ाए रात दिन पवित्र होकर शुबश राम दो भी बधाएं हैं उन्षे मुक्ति दीजिए जो भी गलतियां हमसे हुई है उन्हें माप कर दीजिए मां हमें अपने शरण गति में रखी दोस्तों एशा आपको प्रात्ना करना है अपने घर के मंदिर में शात पत्ते रखें अशुक विरिक्ष के उनकी पुजा करें और शु गायतरी जावितरी को कूट कर चूर्ण बना लें तथा उश में गूगल मिश्डित कर प्रातकाल तथा शंध्याकाल में निनतर अक्केश दिनों तक घर में धूप देते रहें शाती चार गोंती चक्र लेकर शुकलपास की बुद्वार को पीडित व्यक्ति के उपर उतार कर चारों दिशा में फैंक दें घर में हर्मान चलिशा की चमतकारिक चोपाई का शुबा और शाम पीडित व्यक्ति के शामने पाट करें और उन्हें शुनाएं इस बात का ध्यान रखें कि नीमीत रुप्षे आपको अपने घर में गोंगाजल का चिड़काव करना है घर क शाति गरीबों को भी कटोरी भर कर अन्य दान करना है का जाता है कि गरीबों को दान करने शिरे भगवान शिंदेव प्रशन होते हैं और जुनकाल में जो भी उपरी बदाई होती है जो भी व्यक्ति के जुनकाल में कष्ट होते हैं भगवान शिंदेव उन्हें दूर कर द पीडित व्यक्ति को नरायन कवच का भी पाट कराएं गाय के घी पीले शर्षों कपूर गुगल का धूप बनाकर शुर्यात के शमय गाय के गोवर्षे बने उपलों की शहता से जलाएं यह धुनी अक्केस दिन तर घर में देते रहें शाति आपको बता दें कि शुर्यात के शमय हश्नान करके एक शाप शुद्रे बतन में आधा किलों गाय के कच्चे दूद में शुद्र शहत की नो बुंदे मिलाएं अब घर की छट से लेकर परते कमरे जीने गिलेरी आदी में सबी जगों पर उस दूद के छीटे हर्मान चल जीरा शाद बार अभिमंत्रित करके रोगी किसे अश्पस कराएं और उसे अगनी में डाल दें रोगी इस सितिती में बैठे कि उनका धुआ शिदे उनके मुख पर आए और शाति इस मंत्र से जीरा को अभिमंत्रित करें जीरा जीरा महा जीरा जीरिया चलाए जीरिया की शक्ति से फलाने चली जाए जीये तो रम तले मोहे तो महसान तले हमरे जीरा मंत्र से अमुक अंग भूत चले जाए हुप्म पाड़ुआ पीर की दिहाई और शाति एक और मंत्र है जो कि आपको अपनी जुनकाल में करना है शह ओम नमो भगवते रुद्राई नमा कोशिची नमो जोती पंतगाई नमो रुद्राई नमा शिद्धी श्वाहा शह तो दोस्वों मीद करते कि आज कई यह जनकारी आप शिवी को बहुत यदा पशन आया होगा दोस्वों पसंद आये तो दोस्वों वीडियो को जरूर लाइक करें और शाती चैनल को भी शब्स्राइब कर लें ताकि और शिवी बहुत ने महत्पून जनकारी आप तक शब्शे पहले पहुंश के